तो गाइस आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे DCPCR यानी कि Delhi commission for protection and child rights के अंदर निकली fellowship के बारे में। जो fellowship है वो Ashoka university plus DCPCR combined होकर चलाते हैं। हर साल ये fellowship आती है, इस बार भी आई है। डेडलाइन है इसकी दस जनवरी। अगर आपने किसी भी स्ट्रीम से पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर बैचलर करा है तो आप इस fellowship के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अच्छी fellowship है, चाइल्ड राइट्स पर आपको काम करने का मौका मिलता है और मंथली फिफ्टी थाउजेंड पचास हज़ार रुपये मंथली अच्छा fellowship इसमें है, एक साल तक आपको मिलेगा कंटिन्यू। उसके बाद अदर अपॉर्चुनिटी आपके लिए खुल जाती है। तो बात करें क्या ये internship है, कैसे हमें इसमें अप्लाई करना है और क्या इसकी लास्ट डेट, कोई फीस नहीं है इसमें, कोई आपका एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा, राइट, सिंपल सा। तो बताऊंगा सारी चीज़ें आपको। तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज की वीडियो। जो fellowship है उसकी बात करते हैं, अबाउट द fellowship. Fellowship जो है आपकी the fellowship a strategic collaboration between, ये जो fellowship है ये DCPCR Delhi और साथ में अशोक यूनिवर्सिटी जो है वो चला रहे हैं मिलके। आपको पाँच से दस यंग प्रोफेशनल, आपको आपका पाँच से दस के करीब fellowship हो, फेलो की इसमें अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। जो आपको जो काम करने पड़ेंगे इसमें चाइल्ड राइट्स के reforms, policy implementation, government stakeholder engagement, इन सब के आपके काम रहेंगे, ठीक है। आपको डाटा एनालिसिस और चाइल्ड वेलफेयर इनिशिएटिव वगैरह पर आपको इसमें काम करने का मौका पूरा मिलेगा। बात करते हैं कि काफ़ी साल से चली है, ठीक है, इससे पहले भी काफ़ी fellowship हुई थी इसकी, जिसमें काफ़ी बच्चे गए थे, अभी अभी वो किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं, ठीक है। प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स के अंदर ही आपको इसमें काम करने का मौका मिलता है जब आपकी fellowship पूरी हो जाती है। ये बात याद रखना, इस fellowship की ये अच्छी बात है। The fellowship was launch in दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में ये फर्स्ट बार लॉन्च हुई थी। First of the intense fellowship itself, the fellow made a landmark achievement to reform the lives of child children in Delhi NCT. Delhi NCT में जो चाइल्ड राइट्स के ऊपर ही काम करता है, आपको जो काम का वर्क जॉब रहेगी, वर्क प्रोफाइल रहेगी, वो दिल्ली के अंदर ही रहने वाली है। आपको वहाँ पर education focus area, education, health and nutrition, juvenile justice, इन सब के आपको काम करने पड़ेंगे, ठीक है। तो अभी जो जो अभी fellowship है, child rights fellowship is now inviting application from young professional for दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस, एक साल के लिए ये अभी आई है दोबारा से। अब आपको क्या करना है देखना था, fellowship will get opportunity to work on field support one year while receiving training, mentorship and support of professional development from government officers. ये सब आपको इसमें मिलेगा क्योंकि आपको एक साल फील्ड में काम करना है चाइल्ड राइट्स के ऊपर, तो आपको इसमें ट्रेनिंग मिलने वाली है, आपको इसमें मेंटोरशिप मिलेगी, आपको इसमें जो प्रोफेशनल्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर है, उनकी पूरी आपको ट्रेनिंग और गाइडेंस इसमें मिलेगी, ठीक है। सारा काम आपको सिखाया जाएगा, ये नहीं कि आप डायरेक्ट आपको फील्ड में लगा देंगे, सारा काम आपको इसमें सिखाएंगे। और आपको करना क्या है, improve and monitor implementation of schemes and programme DCPCR, ठीक है। DCPCR की जो स्कीम वगैरह है उसको, उस पर आपको क्या देखना है, क्या इंप्लीमेंटेशन हो रहे हैं उसके, और उनको आपको मॉनिटर करना है। Introduce initiative solution and drive pilot, आपको आपको आप, आपको इन इनिशिएटिव सॉल्यूशन वगैरह भी इसमें देख आप अपने बताने पड़ेंगे। प्रोजेक्ट ओवरकम चैलेंजेस, इसमें सब आपका काम है, सब पढ़ लेना, ठीक है। ड्राफ्टिंग पॉलिसी आपको करनी पड़ेगी, पेपर्स वर्क आपको करना पड़ेगा, आपको data analytics, assist the DCPCR make evidence based decision आपको लेने पड़ेंगे इसमें। तो ये सब आपको इसमें काम करना पड़ेगा।
What to expect once you hit apply, ठीक है। अब बात करें अप्लाई का, at the beginning of your tenure as a fellow you will attend ten day induction, ठीक है। शुरू में टेन डे का रहेगा। This will import of understanding the policy. आपको शुरू में जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको शुरू में ट्रेनिंग ट्रेनिंग मिलेगी जिसमें आपको पॉलिसी, गवर्नेंस और लेजिस्लेटिव प्रोसेस, ये जो DCPCR है काम कैसे करता है, आपको फील्ड में क्या काम करना है उसके बारे में शुरू में आपको सिखाया जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी, मैंने अभी भी कहा, तो ये आपको शुरू शुरू में काम सिखाया जाएगा। और दो ईच फेलो will receive जो आपको फिफ्टी थाउजेंड यानी पचास हज़ार पर मंथ आपको इसमें मिलेगा, जिसके अंदर आपके टैक्सेस इंक्लूडिंग होंगे और साथ में पाँच हज़ार रुपये का which will given the communication monthly bills, आपको post paid connection, mobile data, internet वगैरह सब कुछ मिलेगा इसमें, ठीक है। आपको फ़ोन बिल, डोंगल, इंटरनेट और पोस्ट पेड मंथली आपको पाँच हज़ार रुपये का ये भी मिलेगा, साथ में आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपये पर मंथ आपको मिलेंगे और सब फिफ्टी थाउजेंड में आपके ऐड होंगे, राइट। और आपको ऑफिस एक्सपेंसेस, प्रिंटिंग, स्टेशनरी जो भी आप, या फिर आप कहीं ट्रैवलिंग करते हैं, टी ए मिलेगा आपको उसमें, ठीक है। फील्ड में कहीं आप जाते हैं दिल्ली के अंदर तो वहाँ सबको आप, सबका आपको पैसा मिलेगा, ये नहीं कि आप अपने पैसे जाएंगे, सारा पैसा आपको इसमें मिलेगा, ठीक है। तो अच्छी fellowship है, अच्छी अमाउंट है, फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार छोटा अमाउंट नहीं होता fellowship के लिए, तो अच्छा अमाउंट वो भी पर मंथ आपको मिलेगा। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इसको अप्लाई करने का। तो अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करा है किसी भी सब्जेक्ट से और साथ में आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है कोई टीचिंग का, NGO वगैरह का, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप पोस्ट graduate हैं किसी भी स्ट्रीम से, चाहे M A, M A, M S C, M com, B M या एम टेक वगैरह जो भी एम बी आपने जो भी करा है, तो साथ में आपके पास post graduation with one year का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। और अगर आप graduate हैं तो ग्रेजुएशन के साथ आपने ग्रेजुएशन करा है किसी भी स्ट्रीम से, तो ग्रेजुएशन के साथ आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो अप्लाई कर पाएंगे। और अगर आपने फोर ईयर का ग्रेजुएशन करा है, मतलब अगर आपने बीटेक करा है तो बीटेक के साथ आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। मतलब अगर आपने सिंपल पोस्ट ग्रेजुएशन करा है तो आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी NGO से टीचिंग पोजीशन पे। और अगर आप सिंपल graduate हैं तो आपके पास दो साल का, सॉरी, अगर आप सिंपल graduate हैं तो आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस हो, और अगर आपने बीटेक करा है फोर ईयर का तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है। और साथ में आपको कमिट करना पड़ेगा कि आप वन ईयर की fellowship करेंगे, छोड़ेंगे नहीं। आपको जो fellowship स्टार्ट होगी वो first of March two thousand twenty two, एक मार्च दो हज़ार बाईस से आपकी fellowship इसमें स्टार्ट हो जाएगी। और आपको हिंदी और इंग्लिश की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, आपको बोलना लिखना पढ़ना आता हो, ठीक है। और आपको willing to travel the state anywhere in Delhi as per the needs of program, आपको कोई परेशानी ना हो दिल्ली के अंदर ट्रैवल करने में, ठीक है। जब भी प्रोग्राम की नीड हो आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है। और जो आपकी एज है वो तीस साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए एक मार्च दो हज़ार बाईस तक, और आप इंडियन सिटीजन होना चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये था आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस fellowship का। अब बात करते हैं और क्या चाहिए। अगर अगर आपने और भी चीज़ करी है तो आपको प्रेफरेंस मिल सकती है, ठीक है। देखिए प्रेफरेंस का एक्सपीरियंस, आपको प्रेफरेंस कहाँ मिलेगी? प्रायर एक्सपीरियंस आपके पास, आपने कोई internship करी है, आपने कोई प्रोजेक्ट्स करे हैं, या आपने कहीं volunteer as a volunteer work करा है किसी प्रोग्राम में, तो आपको प्रेफरेड एक्सपीरियंस ही मिलेगा, ठीक है। या फिर आपने किसी भी प्रोग्राम में child rights and welfare sector में काम करा है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Prior experience in the development sector of the policy analysis, research formulation, track record, ये सब आप, अगर आपने करा तो आप इसमें अप्लाई कर लेना।
अब इसे रीड कर लेना पूरा क्या क्या चीज़ें इन्होंने दे रखी है जो पहले एक्सपीरियंस में चाहिए वो आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। कंप्यूटर वगैरह की सबको नॉलेज होती है। आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा उसके बाद कर लेता हूँ कि आपका सिलेक्शन का क्या क्राइटेरिया इसमें रहने वाला है। The application will be online, online form भरना है and go live on twenty four twelve two thousand twenty one. Okay, चौबीस दिसंबर से इसके फॉर्म आ गए थे। जो फाइनल डेट है फॉर्म भरने की वो है आपकी दस जनवरी दो हज़ार बाईस और आपकी जो fellowship स्टार्ट होने वाली है वो fellowship है आपकी एक मार्च 2022 से आपकी fellowship इसमें स्टार्ट हो जाएगी। तो ये fellowship थी, काफ़ी अच्छी fellowship है। अप्लाई कैसे करना है उसके बाद कर लेता हूँ। यहाँ पर जाएंगे आप looking and creative position, the child rights fellowship C R F offers to unique opportunity to work with government to Delhi और safeguard child right survival protection and education पे काम करना है। दस जनवरी लास्ट डेट है। यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल जाएगा। इस पेज में कुछ इन्फॉर्मेशन और मिलेगी आपको DCPCR के नाम से, जिसमें आपको जॉब का डिस्क्रिप्शन, आपके स्टाइपेंड कितना मिलेगा आपको मंथली फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार पर मंथ स्टाइपेंड आपका, लोकेशन क्या रहेगी, fellowship भी दिल्ली रहेगी, fellowship कब स्टार्ट होगी, fellowship मार्च 2022 से मार्च 2023 तक चलेगी और fellowship कंप्लीट हो जाएगी तो कंप्लीट के बाद आपको काफ़ी चीज़ें अच्छी मिल जाएगी। ये बात याद रखना, काफ़ी आपको अपॉर्चुनिटी आपके लिए ओपन हो जाती है इन fellowship के बाद, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की fellowship अच्छी fellowship होती है। वन ईयर की fellowship होगी आपकी, राइट। और आपके काम इसमें क्या लिखा है, रोल क्या रहेगा आपका, आपका रोल रहेगा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का, फंक्शन रहेगा, इंडस्ट्री है, पब्लिक सर्विस एंड NGO से, ठीक है। एक्सपीरियंस मैंने आपको बताया पीजी में वन ईयर का और ग्रेजुएशन के बाद तीन ईयर का और बीटेक करा तो दो ईयर का। लोकेशन क्या है कि न्यू दिल्ली। आपको स्किल्स, आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छी हो, आपकी project management and implementation skill अच्छी हो, आपको डाटा एनालिसिस वगैरह की चीज़ें आती हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और ये नहीं भी आती तो भी अप्लाई कर लेना, ये डिजायरेबल है, मैंडेटरी चीज़ें नहीं है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है कि एडिशनल क्राइटेरिया आपके पास अगर है तो आप इसमें आपको प्रेफरेंस मिल सकती है। इस एडिशनल क्राइटेरिया में आपने कोई internship करी है, आपने डिजिटेशन करे हैं, आपने प्रोजेक्ट्स करे हैं, जो भी आपने करा है तो आप इसके बेसिस पर ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या किसी NGO में काम कर रहा है तो वैसे भी अप्लाई कर ही सकते हैं आप। और the about, about a Delhi commission for protection of child rights, इसके बारे में पढ़ लेना कि क्या काम करता है और क्यों कर रहा है। The progress of strengthening the child right in Delhi, Ashoka university C collaborate with DCPCR, Ashoka university fund कर रही है, साथ में DCPCR भी, तो दोनों मिलकर ये आपका fellowship निकाल रहे हैं। दो हज़ार इक्कीस में शुरू हुई थी, दो हज़ार बाईस में इसका दूसरा बैच आई थिंक है, तो ये देख लेना, इसे रीड कर लेना। यहाँ पर जाओगे आपको ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई नाउ का, ठीक है, चाइल्ड राइट्स fellowship 2022, यहाँ पर अप्लाई नाउ करोगे तो अप्लाई नाउ के सेक्शन में पहुँच जाओगे। वहाँ पर आपको अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद पूरा फॉर्म खुलेगा, उस फॉर्म को फिल कर लेना। ईज ईजिली ईजी फॉर्म है, टफ फॉर्म नहीं है। अगर कोई डॉक्यूमेंट आ गया डॉक्यूमेंट लगा देना, ठीक है। तो ये मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ से इस लिंक से अप्लाई कर लेना। बाकी fellowship मैं आपको बता दी है और अच्छी fellowship है। जो platform five to ten young professional आपको एक पार में रखेंगे, पाँच या दस के करीब जो इन्हें सूटेबल रखेंगे। अगर पाँच मिलते तो पाँच, अगर दस मिलते तो दस लोग ये रखेंगे।
एक साल के लिए, ठीक है। तो हर महीने फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ मिलेगा। तो ये बड़ी अच्छी बात है, आपके छः लाख रुपए करीब आपका साल का बैठेगा, ठीक है। तो अच्छी fellowship है, आपको इसमें रेसिडेंस फैसिलिटी अवेलेबल होती है, अगर नहीं होगी तो देख लेना, वैसे होती है, ठीक है। इसमें fellowship में residence facility D C P C R available कराता है या फिर अशोक यूनिवर्सिटी, दोनों में से एक अवेलेबल कराता है। जो दो हज़ार इक्कीस में हुई थी उसमें भी रेसिडेंस फैसिलिटी आपको दी गई थी, तो देख लेना। बाकी कोई क्वेरी होगी तो कमेंट में से कर लेना। बाकी इस वीडियो को सब तक पहुँचा दो, जो बच्चे fellowship करना चाहते हैं, जिनका पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया है, उनका उन तक ये वीडियो पहुँचा दो। बाकी वीडियो में कोई चीज़ समझ नहीं आई हो तो मुझसे कमेंट में पूछ लेना। बाकी टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में उसे ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें डालता रहता हूँ, जो वीडियो नहीं बना पाता उसकी अपडेट मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, तो वो वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी वीडियो शेयर करो और वीडियो को लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।